हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। तो दोस्तों, अगर आप भी अपने Facebook अकाउंट में एक नया मोबाइल नंबर ऐड करवाने जा रहे हैं, लेकिन आप यहां पर वह मोबाइल नंबर ऐड नहीं कर पा रहे, क्योंकि यहां पर आपके सामने एरर शो करता है जिसमें लिखा रहता है you can't make this change, और यहां पर आप इसको जो है यहाँ पर चेंज या फिर कोई भी नंबर ऐड नहीं कर पा रहे। तो किस तरह से आप अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे, आज की इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा। और यह तरीका हंड्रेड परसेंट वर्किंग है और जो आपकी प्रॉब्लम है वह हंड्रेड परसेंट सोल्व हो जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं किस तरह से आप करेंगे। और अगर आपको यही प्रॉब्लम ईमेल के लिए आ रही है तो मैंने इसके ऊपर वीडियो बना रखी है, उसका लिंक भी आप सभी को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाकर वह वीडियो भी चेकआउट कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले क्या करना है, आप सभी को यहाँ से बैक आ जाना है। देखिए दोस्तों, इस तरह से आप सभी यहाँ से बैक आ जाएंगे और बैक आने के बाद यहाँ पर आप जो है, जिस तरह से आप लोग देखेंगे कि यहाँ पर मेरा वह वाला अकाउंट आ गया है। और देखिए, यही अकाउंट आपको लॉगिन रखना है, जिसमें कि आपको चेंज करना होता है, जिसमें कि आपको ऐड करना है। अब देखिए, यहाँ पर आने के बाद आप सभी के सामने यहाँ पर यह आ जाएगा। देखिए, यहाँ पर आप इस तरह से जब थ्री लाइन्स पे क्लिक करते हैं तो आप सभी के सामने यहाँ पर यह शो करता है, ये सभी डिटेल्स यहाँ पर जो है आ जाएंगी। यहाँ पर आप थोड़ा नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद आपको देखने मिल जाता है यहाँ पर सपोर्ट एंड हेल्प का ऑप्शन, आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने यहाँ पर दिखेगा रिपोर्ट आप प्रॉब्लम। देखिए, आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आप सभी के सामने यह आएगा। यहाँ पर देखिए, आपको एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर लिखा है जैसे कि continue to report a problem, आपको इस पर यहाँ पर जो है इस तरह से क्लिक कर देना है। जब आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर लिखा है क्रिएटिंग रिपोर्ट, और देखिए आप सभी के सामने यह आ जाएगा रिपोर्ट टेक्निकल प्रॉब्लम। उसके बाद यहाँ पर आपको जो चीज़ें हैं दिखाई जाएंगी। तो देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर क्लिक करना है, जैसे कि आप लोग देखेंगे यहाँ पर करना है आपको इंक्लूड पे क्लिक, और यहाँ पर देखिए आपके सामने और ये सिलेक्टेड प्रोडक्ट्स, यानी कि यहाँ पर आपको जो ऑप्शंस आ गए हैं कि आपको किस तरह की प्रॉब्लम यहाँ पे आ रही है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको जो है जिस भी चीज़ें मैं बताऊंगा आपको यहाँ पर वह चीज़ करनी है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है सेटिंग्स, आपको सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपके लिखा है डिस्क्राइब द इशू. अब यहाँ पर मेन चीज़ आती है कि आप यहाँ पर क्या चीज़ लिखेंगे। तो देखिए दोस्तों, मैंने वह चीज़ लिख रखी है पहले ही जो आपको यहाँ लिखनी है, और वह जो आपको लिखना है मैं अपने ग्रुप पर भी दे दूंगा, तो आप वहाँ से भी जो है इसको कॉपी कर सकते हैं। चलिए बता देता हूँ कि आप क्या लिखेंगे। अब देखिए दोस्तों, जो भी चीज़ आपको लिखनी है यहाँ पर आप देखेंगे कि जो सब्जेक्ट है यहाँ पर लिखा हुआ है unable to add phone number, you can't make this change issue. उसके बाद देखें यहाँ पर नीचे आपको मैसेज में यह चीज़ें लिख देनी है, जैसे कि आप लोग देखेंगे जिसमें कि यह दोनों चीज़ें बता दी गई है। हाँ, इसमें आपको जो है यहाँ पर for account recovery and security process यहाँ तक ही आपको लिखना है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इसको पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर जितना आपको यह लिखा है कि इसमें आपको सिर्फ यहाँ तक लिखना है, यानी कि जो नीचे आपको लिखा है यह आप मत लिखिएगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक नहीं लिखोगे।
उसके बाद देखिए आपके सामने यहाँ पर दिखाएगा नेम और योर अकाउंट ईमेल, यह भी नहीं लिखना है, सिर्फ आपको यहाँ पर जो है सब्जेक्ट लिखना है। उसके बाद यहाँ पर जो है डियर Facebook सपोर्ट टीम और यहाँ तक आपको जो है लिख देना है। यहाँ तक जिस जहाँ तक मैंने बताया है सिर्फ आपको यहाँ तक लिखना है। और यह लिखने के बाद देखिए आप सब इसको सेंड करेंगे। सबसे पहले मैं इसको इस तरह से कॉपी कर लूँगा यहाँ पर, जैसे कि आप लोग देखेंगे कि जहाँ तक मैं कॉपी करूँगा आपको बस सिर्फ वहाँ तक कॉपी करना है, ठीक है। इस तरह से आप यहाँ तक कॉपी कर लोगे, ठीक है, कॉपी कर लेंगे आराम से। अब यहाँ पर आने के बाद इसको डायरेक्टली जो है हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद जैसे कि आप लोग देखेंगे जो हमारी पूरी जो प्रॉब्लम है वह यहाँ पर आराम से आ चुकी है। तो देखो बैक हो चुका है, कोई बात नहीं, यहाँ पर दोबारा क्लिक कर लेते हैं। और यहाँ पर लिखा है अपलोड अ फोटो, यहाँ पर जैसे कि आप लिखेगा तो देखिए आपको यहाँ पर वह स्क्रीनशॉट डाल देना है जिसमें कि आपको लिख रहा है कि you can't make this changes वाला जो एरर आपके सामने आ रहा है, आपको यहाँ पर उसका स्क्रीनशॉट डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सेंड पे क्लिक कर देना है और जो आपकी यह प्रॉब्लम है विदन यहाँ पर टू से लेकर ट्वेल्व आवर्स के बीच में आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएंगी। और यहाँ पर अगर ज़्यादा टाइम लगेगा तो आप बारह घंटे के बाद दोबारा से रिपोर्ट सबमिट कर सकते हैं। इस तरह से जो आपकी प्रॉब्लम है वह सोल्व हो जाएगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल।